टीवी सीरियल yeh hai chahatein की कहानी में अब बहुत बड़े twist और टर्न देखने के लिए आप सब हो जाइए तैयार। एक तरफ तो आपको ये बात पता ही है कि Armaan ही है इस पूरी साजिश का मास्टरमाइंड, Armaan ही है जिसने Preesha को rudraksh के सामने मरा हुआ घोषित कर दिया है। अब बहुत जल्द आप देखने वाले हैं कि Preesha की Pregnancy का उठाने वाला है Armaan बहुत बड़ा फायदा, या फिर कह लीजिए कि गलत फायदा यहाँ पर Armaan उठाएगा Preesha की Pregnancy का। दरअसल होगा कुछ यूं कि Armaan rudraksh को बताएगा ये जाकर कि जब से Preesha मेरे साथ रहने लगी है, हम दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ गए हैं कि Preesha मेरे बच्चे की मां बनने वाली है। और rudraksh को तो क्योंकि पता ही नहीं है कि Preesha उसके बच्चे के साथ प्रेग्नेंट है। अब ऐसे में rudraksh का एक बार फिर से Preesha को बेवफा समझकर Armaan का सारा ये घटिया झूठ मानकर विश्वास कर लेगा। ये तो एक अलग स्टोरी है जो कि बहुत जल्द आपको upcoming ट्रैक में देखने के लिए मिलने वाली है। लेकिन यहाँ पर एक के बाद एक कई सारे नए twist ने भी दस्तक दे दी है, जिसमें से एक का नाम है मिश्का। जी हाँ, मिश्का की वापसी हो चुकी है शो में। अब आखिर वो कौन सी प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए दोबारा शो में आई हैं, ये तो फिलहाल अभी कहना मुश्किल होगा। लेकिन एक बात तो तय है कि जब भी किसी पुराने और बड़े विलन की वापसी होती है तो उसका मोटिव भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। तो यकीनन इस बार मिश्का भी किसी बड़े मोटिव से आई है। अभी तो Rudra को पता तक नहीं है कि Preesha जिंदा है और अभी rudraksh को Preesha मिली नहीं है। और एक दो हफ्ते आपको Preesha के गम में rudraksh के डूबे हुए ही नजर आने वाले हैं, यानी कि डेफिनेटली एक हफ्ता तो rudraksh के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों से भरा रहेगा, जहां पर वो अपनी मरी हुई Preesha को मिस करेगा। और यहां पर दिखाया जाएगा कि कैसे वो अपनी Preesha को वापस लाने के लिए, उसका पता लगाने के लिए दर दर भटकेगा। लेकिन यहाँ पर फाइनली rudraksh को जब पता लग जाएगा कि Preesha प्रेग्नेंट है और उसके बच्चे की मां बनने वाली है, तब वो Preesha से मिलने की बिल्कुल कोशिश करेगा। लेकिन यहाँ पर Armaan रही सही कसर पूरी कर देगा और उन दोनों के बीच में बड़ी गलतफहमी पैदा कर देगा। upcoming twist की माने तो ऐसा ही होने वाला है कुछ कि Armaan जो Preesha के पेट में बच्चा पल रहा है वो rudraksh का नहीं बल्कि अपना बता कर के rudraksh के दिमाग में गलतफहमी पैदा करने की कोशिश करेगा। अब ऐसे में देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि क्या Rudra Armaan की बात पर विश्वास करता है या फिर Preesha की, ये देखना होगा काफ़ी ज़्यादा खास। ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।